फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी नाश्ते की रेसिपी जिसे हम कम तेल में बना के तैयार करेंगे। और ये नाश्ता जो है बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आता है, तो आप चाहें तो लंच में भी बना के दे सकते हैं, बहुत ही झटपट बन जाती है। तो चलिए अपना वीडियो स्टार्ट कर लेते, देख लेते हैं इसे मैंने कैसे बनाया है। तो यहाँ पर मैंने एक पैन में दो बड़े चम्मच तेल ऐड कर दिया, इसमें आधा छोटा चम्मच ज़ीरा और आधा छोटा चम्मच काली वाली सरसों ऐड कर देंगे। इसे थोड़ा सा हम क्रैकल कर लेंगे पहले और फ्लेम को क्या करेंगे, मीडियम करके रखेंगे ताकि ये ज़ीरा जो है जले नहीं। अब इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज जो है आमलेट कट में कट करके मैंने ऐड कर दिया है। इसे हम थोड़ा सा थोड़ा सा यहाँ पे हमें इसे अच्छे से सौटे कर लेना है। उसके बाद इसमें हम कटी हुई, बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर देंगे। तीन से चार हरी मिर्च ली है मैंने, आप कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो इसे भी हम थोड़ा सा इसमें सौटे कर लेंगे। तो देखिए कुछ इस तरह का हमारा जो है हरी मिर्च और प्याज हो गया है। इस तरह से थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया। आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच ज़ीरा और काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच चाट मसाला इसमें ऐड कर देंगे। इसी इसे भी हम इसी तेल में प्याज के साथ अच्छे से इसे भून लेंगे ताकि हमारा मसाला भून जाए अच्छे से। एक आध मिनट के करीब हम इन मसालों को भून लेंगे और चुटकी भर हल्दी भी इसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद हम इसमें आलू ऐड करेंगे। बॉयल किया हुआ आलू है लिया है मैंने, दो बड़े साइज़ का मैंने आलू लिया है जिसे मैंने बॉयल करके इस तरह से हाथों से मैश कर लिया है। थोड़े थोड़े अभी इसमें टुकड़े हैं, इस तरह से अच्छे से हम पहले मिला लेंगे। उसके बाद हम इसमें मटर को ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे आधा कप मैंने मटर लिया है, मटर को मैंने उबाल के लिया है। मटर को बॉईल कर लेंगे तो वो बहुत अच्छे से इसमें मसाले में अच्छे से मिक्स हो जाएगी। और एक छोटा चम्मच इसमें हम नमक ऐड कर देंगे और उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। और यहाँ पे जो है आलू के बड़े बड़े टुकड़े हैं, तो इसे हम क्या करेंगे कि अच्छे से पोटैटो मैशर की हेल्प से जब सभी मसाले आपस में मिल जाएंगे तो पोटैटो मैशर से हम इस तरह से मैश कर लेंगे ताकि हमारा जो मटर है वो भी इसमें अच्छे से मैश हो जाए। तो देखिए ये बहुत अच्छा सा मिक्स हो गया है। अब इसमें हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके इसे हम ठंडा होने के लिए एक साइड पर रख देंगे। ये मसाला इतना चटपटा और टेस्टी बन के तैयार होता है फ्रेंड्स, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और तभी आपको पता चलेगा कि कितना टेस्टी मसाला हमारा बन के तैयार हुआ है। यहाँ एक मिक्सी का जार ले लेंगे, उसमें एक कप हम सूजी ऐड कर देंगे और इसमें दो बड़े चम्मच हम दही ऐड कर देंगे और दो बड़े चम्मच ही इसमें तेल ऐड कर देना है हमें। और जितना मैंने सूजी लिया है उसी कप से हम एक कप इसमें पानी ऐड कर देंगे और इसमें हम इसे अच्छे से खूब अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे ताकि सूजी जो है हमारी बहुत अच्छे से पिस जाए, एकदम बारीक फाइन पेस्ट बन के तैयार हो जाए। तो देखिए मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया, इसे एक बाउल में हम निकाल लेते हैं पहले। और हाँ, आप सबसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो पसंद आ रही है लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर से शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी इस मज़ेदार से नाश्ते को बना के एंजॉय कर सकें। तो यहाँ पे मैंने इनो ले लिया है, हाफ से ऐसे यूज़ किया है, इस पर थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि ये एक्टिवेट हो सके। खूब अच्छे से इसे हमें मिक्स कर लेना है।
और इसे मिक्स करने के बाद हम यहाँ पे छोटी वाली कटोरी ले लेंगे और इसे ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें एक बड़ा चम्मच बैटर ऐड करेंगे, एक से दो बड़ा चम्मच इसमें बैटर ऐड कर देंगे और आलू का जो मसाला बना के रखा था उस तरह से टिक्की बना लेंगे, एक एक छोटी छोटी टिक्की बना लेंगे और उसके ऊपर से हम फिर से इसमें एक बैट, एक चम्मच बैटर ऐड कर देंगे और इसी तरह से हम सभी कटोरियों को तैयार कर लेंगे। आलू की टिक्की रखेंगे, उसके ऊपर से फिर से बैटर रख देंगे, पहले बैटर फिर आलू की टिक्की और फिर ऊपर से हम इस तरह का बैट जो बैटर बनाया है वो रख देंगे। और ये नाश्ता इतना झटपट और इतना टेस्टी बन के तैयार होता है फ्रेंड्स, यकीन मानिए एक बार आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही झटपट बन के तैयार होती है। तो देखिए इसी तरह से मैंने सभी को तैयार कर लिया है। आपके पास अगर छोटी कटोरी ना हो तो इस तरह का जो इडली स्टैंड आता है उसमें भी आप बना के तैयार कर सकते हैं सेम प्रोसेस से। तो यहाँ पे मैंने पानी उबलने के लिए रख दिया था एक बड़ी सी कढ़ाई में और यहाँ पे वायर स्टैंड रख देंगे। उसके बाद हम एक प्लेट रख देंगे और उसके बाद जो हमारा ये कटोरी है सभी को इसमें हम रख देंगे। और उसके बाद हम इसे फ्लेम मीडियम करके, जब यहाँ पे हीट हो चुका है फ्लेम को मीडियम करके लगभग पंद्रह मिनट के लिए इसे हम स्टीम देंगे। तो पंद्रह मिनट कंप्लीट होने के बाद मैं आपको इसे दिखाती हूँ। तो देखिए पंद्रह मिनट कंप्लीट हो गया है, एकदम परफेक्ट स्टीम हो गई है हमारा ये नाश्ता। तो देखिए इस तरह से मैंने इसे स्टीम कर लिया, कितनी अच्छी फुलू फूली फूली ये बन के तैयार हुई है। तो पहले इसे हम ठंडा कर लेंगे, उसके बाद ही इसे हम डिमोल्ड करेंगे। तो देखिए इतना ठंडा हो गया है यह पूरी तरह से। तो अब इसे नाइफ़ की हेल्प से साइड वाले पोर्शन को हम इस तरह से क्लीन कर लेंगे ताकि ये इजीली निकल सके। तो देखिए एकदम परफेक्ट हमारा नाश्ता बन के तैयार हो गया है, इतनी इजीली ये निकल गए हैं। तो अब देखिए जो मैंने इडली स्टैंड में बनाया था वह मैं आपको वो भी दिखा देती हूँ। मैंने जो बचा हुआ बैटर और आलू की स्टफिंग जो मैंने बनाई थी, इसी तरह से मैंने इडली स्टैंड में भी सबको स्टीम कर लिया था। देखिए इस तरह से इडली स्टैंड में भी हमारा ये नाश्ता बनके तैयार हो जाएगा। तो अब इसे हम क्या करेंगे कि पैन में थोड़ा सा तेल डाल के इसे अच्छे से हम सेक लेंगे ताकि नाश्ता हमारा और भी खाने में टेस्टी लगे। तो दो बड़े चम्मच इसमें हम तेल ऐड कर लेंगे और उसके बाद जब तेल गर्म हो जाएगा तो हम अपने इस नाश्ते को इसमें ऐड कर देंगे। तो अभी मैंने तीन ही ऐड किया था। देखिए जब इस तरह से कलर आ जाएगा तो फिर हम इसके साइड को टर्न कर लेंगे। उसके बाद हम सभी को इस तरह से साइड पलट लेंगे और इस तरह से गोल्डन कलर आने तक हम एक एक साइड से इसे अच्छे से सेक लेंगे। तो जगह खाली थी तो मैंने एक और ऐड कर दिया था ताकि एक बार में हम चार पांच सेक सके। तो यहाँ पे देखिए बहुत अच्छा सा सेक चुका है। इसे अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बहुत ही हेल्दी हमारा नाश्ता बन के तैयार है। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे ना तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलती हूँ, इंशाअल्लाह फिर लौट के आऊँगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।